हेलो मेरे प्यारे बच्चो स्वागात है आपका अंजना विद्धपीट एलो बालोजी में तो बच्चो लास्ट क्लास में हमने स्टाट किया था च्यktor लविंग वर्ड और उसमें हमने डिस्कस किया था लाइफ क्या हो थी है और लाइफ के character अई तो लाइफ क्या है? लाइफ जो है वो एक organization है molecules की और वो जो molecules है आपस में interact हो रहे हैं जिसकी विज़े से chemical reactions हो रहे हैं और उसके ही कारण chemical reaction के resultant हमें जो biological process हैं वो देखने को मिलते हैं तो फिर हमने discuss किया था है कि life जो है उसे हम किसी भी definition में बांद कर नहीं रख सकते हैं life cannot be defined, it can only characterize यानि कि जो life है उसे define नहीं किया जा सकता उसे से characters के द्वारा समझा जा सकता है तो वो कई सारे characters हमने discuss किये थे कि कौन-कौन से characters होते हैं तो पहला character था उसमें से define shape and size यहां पर कहने का अर्थ यह है कि जो living things है या living organism है उन सब living organism में एक specific जो character है वो यह है कि हर living organism का एक defined shape होता है और एक defined size रहता है ठीक है तो यहां पर defined shape या size से क्या मतलब है कि organisms जो organisms है organisms are of defined forms and size organisms are of defined forms and size बट उनका जो size और जो form है या फिर जो shape है वो vary करती है species to species यहां पर यह देखो कि जैसे कि इसको ऐसे समझ सकते हैं कि जैसे कि हमने बहुत सारे organisms अपने आसपास देखे जिनमेंसे एक हम भी हैं हमारे पैट्स होते हैं dog हो गया cat हो गया और यह हम बात करें कि एलेफेंटन की अगर हम बात करें हैं लाइन की बात करें तो यह दि हम लाइन को देखते हैं यानिख जो big cats है हम उसको देखते हैं तो कहते हैं जब लाइना आता है हमारे सामने तो हम चारें और को देखे वो रिधो dess 56 की वजह guys उसके एक defined size की वज़े से, उसकी एक form की वज़े से, body structure की वज़े से, ठीक है, हम elephant को देखके कभी नहीं कहते हैं, कि वो जो है, देखो line आ रहा है, नहीं कहते हैं, ठीक है, क्यों, क्योंकि हमें पता है कि अगर उसकी ऐसा shape है, कि बड़े बड़े कान है, body weight बहुत ज्यादा है जो color है, वो dark gray से लेके light gray भी हो सकता है, ठीक है, तो हम उसको elephant कहेंगे, ठीक है, उसकी एक सून निकली होती है, मूटा होता है, लम बड़े-बड़े से कान होते हैं, तो दान्त बहार की तरफ होते हैं, तो वो elephant ही है, हम उसको elephant ही बोला है, हम उसको देखके कभी नहीं कहते कि लाइन आ रहा है, या अरे देखो, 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 वहाँ पर एक कुटा है, वो एक dog है, नहीं कह सकते हैं, क्योंकि हमने उसको elephant ही बोला है, इस चीज़ को समझीए, ठीक है, तो यहाँ पर देखो, अगर हम dog की बात करते हैं, सबसे सरल example है dog, क्योंकि इंसान के सबसे प अगर मैं बात करों, क्यों के सुछ इस तरीक के लंबे कान होता है, ब्लैक और गोल्डन यहा मं कह सकते हैं, नहीं करते हैं, इर plates भान कन मुँश का इंचो ज़ादे होते हैं, और यह उनकी पाम्डारे के लंबाई होती है वो लगब बा-बाई से चबबिस इंच की उसी प्रकार तो जर्मन शेफर्ड हम दूर से पचान जाते हैं कि वह यह जर्मन शेफर्ड है वह बच्पन से जर्मन शेफर्ड ही पैदा हुआ था ठीक है जब वह एक दिन का था वन डे ठीक है उसका जो साइस था फूर्ट छोटा था अगर आप उसे वन मंठ बाद देखो ठीक है तो इसका science थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा ठीक है फिर अगर आप उसको six months बाद देखो तो वो थोड़ा और बड़ा हो जाएगा एक साल बात देखोगे तो वो अपनों specific लंबाई तक पहुँच जाएगा ठीक है तो वो जर्मन शेफर्ड है वो जर्मन शेफर्ड ज क्योंकि उसका specific form एक specific size है ठीक है अब बात करते हैं कि जो specific form है जो size होता है देखो शेप defined है पर या size के हिसाब से अगर हम size की बात करें तो वो एक narrow range तक खट भड़ सकता है पर उसमें भी narrow range की limit है और जैसे कि हमने देखा है कभी-कभी बहुत मूटे लोग होते हैं ठीक है frequencies करकर के exercise करके क्या करते वो अपना body mass जो है वो कम कर लेते अपना वेट कम कर लेते अब यहां पर अचार ही बाद ध्यान बाकी के बॉड़ी पाट हैं, जो हाथ हैं, हम दो पेरों पे खड़े होते हैं, ठीक? हम exercise करके अपनी body को एक不同 shape दे सकते हैं, परन्तो जो form है body की, वह सेम ही रहेगी, ठीक? इस चीज को समझना पड़ेगा हमें तो हमने बात की कि जो organism है, उसका एक character है, defined shape and size, तो defined shape और size का मतलब है, कि एक प्रकार के organism में specific type की shape होती है, और size भी होता है, size क्यों होता है, देखो, इस चीज को समझो, कि जिसे कि elephant मोटा होता है, ठीक है, जिराफ पतला होता है, कभी आपे देखा है, zero figure वाला elephant, नहीं देख तो यह हमें समझना होगा या फिर हम कहें कि जो डॉग से जर्मन शेफर्ट का जो बजन होता है मैंने विताया कि 60-90 पाउंड के बीच का होता है तो वह स्पेसिफिक हम बोल सकते हैं लिमिट के अंदर रहता है कि साइस यहां से आता की भढ़ सकता है वेट यहां से आता की और ग्यानिजम है उनमें जो जो बोडी का जो शेफ है या साइज है वो कैसा होता है डिफाइन होता है और इसी कारण हम इनको कहते हैं मॉर्फास क्या कहते हैं मॉर्फास ठीक है इनको हम क्या कहते हैं मॉर्फास वही पर जो नॉन लिविंग अब्जेक्ट होते हैं उनमें यह ability नहीं होती है, ability की बात नहीं, कि उनका जो non living object है, उनका जो shape और size है, वो एक जैसा नहीं रह सकता, इसलिए हम non living object को कहते हैं, amorphous, देखो, अब तुम करोगे कुरसी तो कुरसी जैसी है, मेज मेज के जैसी है, बिलकुल है, कुरसी कुरसी जैसी है, मेज मेज के जैसी है, पर अगर कुरसी टूट जाती है, तो उसको तोड़के stool भी बनाया जा सकता है, मेज को दुबारा से छोटी मेज बनाई जा सकती है, तो इस चीज को समझो कि जो non living objects होते हैं वो amorphous होते हैं non living objects है वो amorphous है वो amorphous क्यों है क्योंकि उनकी shape और size defined नहीं है जबकि living object की जो shape और size है वो defined है एक बात और कि एक narrow range से एक narrow range तक size जो है वो घटबर सकता यानि कि change हो सकता तो बच्चों ये था हमारा आज का lecture और आज हमने discuss किया कि defined shape और size क्या है बस समझें कि कोशिश कर अपने आसपास देखो खुद explore करो कि भई इसका मतलब क्या है defined shape and size simply कोई भी organism है living object है उसका जो shape है या form है वो defined होती है with narrow size तक घटबर सकती है change हो सकती है इसके अलावा और कुछ नहीं सबसे बड़ा example हम खुद हैं हम अपनी body को एक different shape दे सकते हैं पर different shape से मेरा मतलब है हम exercise करके अपनी body को different shape मिला सकते हैं कि बजन घटा बढ़ा सकते हैं वो भी limit तक पर हम ऐसा नहीं कर सकते हैं कि अपने ये दो हाथ की जगे चार हाथ बना ले या दो पैरों की जगे हम एक यह पैर पे ऐसे करके खड़े हो जाएं एक पैर गाया हो जाएं यह possible नहीं है तो हर organism का defined shape और size है तो बच्चो I hope कि यह जो topic है कि आपकी समझ में आया हो कि यह क्यों important है और क्यों यह life का एक character है ठीक है बच्चो बच्चो मिलते हैं next lecture में तब चैनल को subscribe करना ना भूले क्योंकि आपका एक subscription आपका जो एक subscribe करते हो ना तो वह मुझे बहुत motivate करता है तो चलो मिलते हैं फिर अगले lecture में तब तक के लिए बाई-बाई